अगर आप कोठी का सेकरेंट फनीचर खरिना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखेगा आज आपके लिए लेका आया हूँ फाइप सीटर सोपर सेट वाशिमसिंग और एक लेका आया हूँ आप लोगों के लिए आईरेंड में टबल बेड तो यह सारा का सारा कोठी से फनीचर है जो के स्क्राइप रेट में बिक्रा है जैसे कि आप सब जानते हैं लोग बोलते हैं कि कोठी पेखेंगे कि कहा पर विखता है तो जी हां बता दू मेरा जो चैनल है यह आप लोगों को कोठियों का ही second and furniture के information लेके आता है लोगों के घर दुकान फैक्टरी से तो आज ऐसा information है तो अगर आपको ये पसंद है आपको लग रहा है आपके मतलब का है आपको चाहिए तो वीडियो में लाश्ट तक बने रहिएगा मैं इस वीडियो के आखिर में आपको सारे detail बताऊं तो आपके हां से एक अच्छी opportunity एक अच्छा मौका निकल जाएगा तो दोस्तो मैं आज पूरी detail बताऊं उससे पहले मैं आपको और अपने नए वीवर्स को बता दूँ जो आज मैंसे नए जुड़े हैं कि हमारा चैनल आप लोगों को कैसे फाइदा पुचा सकता है तो च देख रहे हैं सोपा सेट फाइव सीटर जो के लकड़ी का है शागवान में इसकी गद्या सारी फोल्ड हो जाती है आप इसे हटा कर कहीं भी गद्यों को रख सकते हैं और सोपा को फिर से आप साफ करके दुबार से रख सकते हैं इस तरह की का सोपा दोस्तों काफी मजबू हो ठीक है और यह बिल्कुर नीट अन्किलीन साफ सुत्रा है रणिंग में है ज्यादा पुराना नहीं है हां लेकिन इने सेल करना है इस वज़े से यह सेल कर रहे हैं इसको तो अच्छे से देख लिए समझ लिए चारो सैट से मैं इसको दिखाने कोसिस कर रहा हूं मैं और यह फूल एलेक्टोनिक है और ज्यादा इसमें आपका यह लगा लो के मेहनत करनी की दूरूत नहीं है आप सिरफ कपड़ा रखे तो यह ड्रैक करके भी निकल जाएगी वास करने के साथ साथ और इस तरी की वह सी मार्केट में अगर आप ख़़ीदने जाएं तो लगबग 16, 17, 18,000 रुपे के रेंज में मिलेगी लेकिन यहाँ पर बहुत कम प्राइस पर है तो साथ में आपको यहाँ पर मिल रहा है एक और चीज़ जो के है डबल बैट आईरन में लोहे में जो के क्वालिटी वाइस बहुत अच्छा बैड है और यह बैड फॉल्डिवल है जिया फरनिचर की क्या चीज़ है और क्या क्या है अब मैं बता दूँ आपको इमिल कह रहा है तो यह तीनों के तीनों देली में ही है तो दिल्लिम से यह NCR से कहीं से आप है अगर आप इसे खरीदना चाह रहे हैं तो आप सोच रहेंगे कि आप इंसे कॉंटक्ट कैसे करें तो मै किसी के पास और आपका वासिंग मसीन किसी के पास तो आप नीचे डिसक्रेप्शन में जाएए वहां पर अच्छे से नंबर चेक कर लिजे किसका कौन सा नंबर है और उसी नंबर पर फॉन करके आप अच्छे से उनसे और डिटेल लिजे और कुछ कम ज्यादा सब कुछ बता दिया अब मैं बता दूँ कि आप अगर भारत में कहीं से भी मुझे देख रहे और आपको लग रहा है कि आपके घर के आसपास कुछ मिल जाए तो कमेंट्स में आके लिखे कि आप कहां से हैं क्या चाहिए नेक्ट में आपके गाउं से इन्फोर्मिशन लेक कि आउंगा मैं तो कमेंट्स में आके जरूर लिखे और आपके घर भी कुछ भी स्क्रेप पढ़ा है और आप सोच रहें कि बेच दें घर की जगह खाली हो जाए कुछ पैसे मिल जाए तो इस नंबर पर फीट वीडियो और फोटो भीडिये फटाफट मुझे आप